यहाँ पे हमें कह रहा है जो पैराबोला है वो ओवरपास और अंडरपास में कुछ शेप होती है। ओवरपास में शेप ये होती है, ओवरपास अंडरपास, अंडरपास, अंडरपास क्या होता है पता नहीं। आ, और पैराबोला की जो इक्वेशन है वो ऐसे होती है, A X four plus B X plus C. यहाँ पे A is not equal to zero, ठीक है, ध्यान रखना इसका। और इसका ना कुछ एक वर्टेक्स होता है, एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री होती है, जो एंड पॉइंट होता है वो होता है वर्टेक्स। वर्टेक्स में हमेशा जो क्वेश्चन हमारे लिए आएंगे उसमें y की वैल्यू ज़ीरो होगी, ठीक है, y की सॉरी x की वैल्यू ज़ीरो होगी, x की वैल्यू ज़ीरो होगी ना, हाँ, x की वैल्यू ज़ीरो पे जो y की वैल्यू है वो वर्टेक्स होगा। ऐसे ही यहाँ पे सेम चीज़, x की वैल्यू ज़ीरो पे जो y की वैल्यू है वो वर्टेक्स होगा। और एक्सिस हमेशा मेरी, मतलब this is for class tenth only, ठीक है, क्लास टेंथ के लिए केस में जो एक्सिस है मेरी वो वाई एक्सिस होगी। इलेवेंथ में हम पढ़ेंगे कि भाई पैराबोला और भी शेप फॉर्म के होते हैं, कभी ऐसे टेढ़ा हो जाता है, कभी ऐसे हो जाता है, कभी ऐसे भी हो जाता है, तो मर्जी मर्जी होती है उसकी, तो फिर देख लेंगे उसे क्वेश्चन पर, अभी कोई ज़रूरत नहीं है उसकी, अभी सिर्फ हम, अच्छा इस एक्सिस वर्टेक्स की ज़रूरत भी नहीं है, तो देखेंगे यह क्वेश्चन है, ठीक है।